खन से दूध बहाने लग गईयां यम नानती तो लागे दूध ये गाए सेल के लिए अबिलेबल है और गाए जब भी खरीदनी हो एक बार गाए के ओनर के बास विजिट जरूर से करें और ओनर से गाए की दूध छमता के साथ-साथ गाए के सवभाव खान पान रख रखाव आदि से समदित जानकारिया भी ले लें साथी साथ गाय को अपने प्रजेंस में जरूर से जांचे परखें यह काफी जरूरी है क्योंकि गाय का सवभाव आपके परती कैसा रहने वाला है यह खुद विजिट करेंगे तभी जान पाएंगे और गाय अगर ब्याई हुई है तो दो समय तीन समय की मिल्किंग भी जरूर से करकर देखनी चाहिए आज वीडियो में जो गाय आप देख पा रहे हैं यह प्रेगनेंट है कुछ दिनों में बच्चा देने वाली है कंप्लीट डिटेल आप वीवर्स के साथ इसी वीडियो में शेयर करूँगा गाय के बारे में गाय के ओनर के बारे में ओनर की कॉंटेक्ट डिटेल्स और गाय की कीमत सभी जानकारियां आपके साथ साजा करूँगा अंतर तक वीडियो को जरूर से देखिए साथी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना बूलिए नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फारम टोक और मैं जैपाल सिंग राठोड हर घर देशी गोवन्स हर खूंते देशी गोवन्स इस मुहिम को पूरा करने के लिए आज के वीडियो में आप एक राठी नसल की गाय देख पा रहे हैं जो की ग्याबिन है प्रेगनेंट है कुछ दिनों में नोटिफिकेशन बेल दबाएं ताकि आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिले हम इस चैनल पर रोजाना डेली बेसिस पर चार से पांच वीडियो अप्लोड करते हैं उनके माद्यम से आप अपने लिए इन गायों के अंदर कंपेरिजन करकर अ अच्छी से अच्छी गाय का सेलेक्शन कर सकते हैं आपके बजट के अनुरूप मादेव डेरी फारम के ओनर जीतू चोहान जी इस गाय को सेल के लिए अवेलबल करवा रहे हैं विलेज 16 जेड 16 जेड डिस्टिक शिरी गंगानगर राजस्तान के रहने वाले हैं इनके मोब पाइल नमबर पर संपरक कर संपर्ण जानकारी ले लें खुद एक बार विजिट जुरूर से करें विजिट करेंगे तो लगबग आदा दर्जन के आसपास यहां आपको राथी और साइवाल नसल की गाये देखने को मिलेंगी उन में से भी अपनी पसंद्दी गाये का सेल अबीद है और कीमत 28,000 रुपे डिमांड की गई है गाये आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जुरूर से बताइएगा वीडियो कैसा लगा वे भी लिखें धन्यवाद दोस्तों